नमस्कार दोस्तों, आज मैं बहुत ही स्पेशल चीज़ बनाने वाली हूँ। ये देखिए क्या मिल गया है मुझे। आज बना रही हूँ करील, जिसे बांस करील भी कहते हैं, इंग्लिश में इसे Bamboo shoots कहते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। आप गूगल सर्च करके देख सकते हैं। तो मुझे जैसे ये मार्केट में दिखा ना, मैं नहीं छोड़ने वाली थी, क्योंकि मैं लाइफ में पहली बार इसे बनाने जा रही थी। इससे पहले मैंने खाया है लेकिन बनाई कभी नहीं थी और घर पे हमारे हमेशा बनता है। तो मैंने पूछा, क्योंकि घर में हमारा इसका Bamboo ट्री है तो घर का ही होता है, तो जब इसका सीज़न होता है ना बारिश के टाइम पे, तो ये बनता ही बनता था। तो फिर मैंने आ, बहुत ज़्यादा जानकारी निकाली अपने घर से, उसके बाद फिर इसको मैं बनाना स्टार्ट की हूँ। तो मुझे पता चला कि बनाना बहुत आसान है, लेकिन ये खाने में टेस्टी बहुत ज़्यादा होता है और इसके आ, मतलब गुण बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा है, हेल्थ बेनिफिट्स मतलब बहुत ज़्यादा है। तो इसको क्या करेंगे कि पहले ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे और इसको पानी में डाल के ना 24 घंटे के लिए छोड़ना होता है, यानी कम से कम 15 से 20 घंटे तो ज़रूर छोड़ें। कहा जाता है कि इसमें थोड़ी बिटरनेस होती है या फिर पॉइजनस होती है, जो कि पानी में भिगोने के बाद वो निकल जाती है, हट जाती है और सॉफ्ट भी हो जाती है, जिससे ये सब्ज़ी जल्दी पक जाता है और खाने में भी टेस्टी होता है। तो यहाँ पे देखिए पूरे 24 घंटे के बाद आप पानी का कलर देख सकते हैं कैसा हो गया है। तो मुझे भी ये रियलाइज़ हुआ कि ये सच होगा। उसके बाद खूब अच्छे 4-5 पानी से इसको धो लेना है। उसके बाद क्या करेंगे कि इसको हम काटेंगे, लेकिन यदि बहुत मोटे छिलके हैं ना तो आप छिलकों को हल्का हल्का हटा के और फिर बिल्कुल जितना बारीक आप इसको काट सकते हो उस तरह से काट लें। आप चाहें तो इसको कद्दूकस करके भी बना सकते हैं। और जब भी आप करील ख़रीदें ना मार्केट से, तो ध्यान रखें कि बिल्कुल सॉफ्ट वाला करील ख़रीदना है, मतलब जो पतले पतले हैं। यदि जो मोटे वाले मिल रहे हैं ना तो वो बिल्कुल ना ख़रीदें, क्योंकि वो बांस बन चुका होता है। तो बांस का मतलब बिल्कुल जो छोटा फॉर्म होता है ना, सॉफ्ट वाला फॉर्म, इसकी सब्जी बनती है। बिल्कुल बांस उठा के नहीं लेके आना है ना। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो मोटे-मोटे भी है ना, तो वो मैं नहीं काटूंगी, वो थोड़े हार्ड लग रहे थे तो मैंने छोड़ दिया है। जो बिल्कुल सॉफ्ट लगेगा काटने में, वही काट के हमें ले लेना है, बिल्कुल पतला पतला। उसके बाद कढ़ाई गरम करेंगे, तेल गरम करेंगे, इसमें डालेंगे इसमें तड़का जीरा और सरसों का। और जब वो भुन जाए ना अच्छे से तो प्याज डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे लगभग 2 प्याज लिए हैं, जिसको इस तरह से लंबे स्लाइस में काट लिया। प्याज को भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे करील। ये तो देखिए यहाँ मैंने काट के ले लिया और ये 500 ग्राम करील था, यानी कि आधा केजी करील था, जिसमें से 2-4 पीस नहीं मैंने काटा, जो थोड़े मोटे-मोटे थे, तो वो मुझे हार्ड लग रहा था तो मैंने उसको साइड कर दिया। अब इसको ना क्या करेंगे कि ढक ढक के करील को खूब अच्छे से भुनेंगे, बिल्कुल ब्राउन होने तक इसे भुनना है। ये जितना अच्छा से भुनेगा उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा, ठीक है। तो इसको हमने ढक ढक के इसलिए भुना है ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट भी होते जाए साथ ही साथ में। तो आपको मार्केट में कहीं भी करील दिखे ना बिकते हुए मिलते हुए, तो आप इसको ज़रूर लाएं और ज़रूर बनाएं। अब इसमें जो मसाले जाएंगे ना, उसमें है अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ा जीरा। इन सभी चीज़ों को मिक्स करके, पानी में मिक्स करके पीस लेंगे। और यहाँ पे देखिए कि करील जो है ना वो ब्राउन हो गया है, अच्छे से भून गया है लाल होके।
इस स्टेज पे हम अपना पिसा हुआ मसाला ऐड करेंगे, साथ ही डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे हम धनिया का पाउडर। आप चाहें तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, ये मिक्स मसाला है जिसमें थोड़ा गरम मसाला भी होता है, तो इसके अलावा मैं कोई मसाला नहीं डाल रही हूँ। हमारे घर पे जैसे बेसिकली बनते आया है ट्रेडिशनल तरीके से, वही तरीका मैं बता रही हूँ। इसमें बहुत कम तेल मसालों का यूज होता है, लेकिन गजब का टेस्टी होता है। सारे मसाले और नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद ना बिल्कुल फ्लेम को लो पे रखेंगे और बिना पानी का इसको उलट पुलट करके कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे, क्योंकि इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि जो सॉफ्ट करील होंगे ना, सॉफ्ट Bamboo shoots होंगे, उसको ख़रीदना है तो वो बहुत जल्दी पक जाते हैं। यदि हार्ड वाले रहेंगे ना तो वो पकेंगे भी नहीं और खाने में भी अच्छे नहीं लगेंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब लगातार चलाते, लगातार नहीं, हर 2-3 मिनट में चलाते हुए ढकते हुए इसको हम अच्छे से पकाएंगे और जब ये पक जाएगा ना तो अपने आप ही बहुत अच्छी से इसमें से खुशबू आने लगेगी, इसका कलर चेंज होने लगेगा। आप चाहें तो एक दो इसको बीच में टेस्ट करके भी देख सकते हैं कि वो पका है कि नहीं। पकने का मीन्स जैसे आलू पकता है वैसा आपको फील नहीं होगा, थोड़ा सा इसमें आ, खाने में ऐसा क्रंची टाइप आपको लगेगा। तो देखिए लगभग 15 से 20 मिनट अच्छे से भून लिया था मैंने और खुले में भी थोड़ी देर पका लिया था। उसके बाद इसको सर्व करेंगे दाल चावल के साथ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। बिल्कुल जैसे देसी मशरूम यदि आप खाएं ना तो उसका वाला फ्लेवर मुझे आ रहा था, तो मैं बहुत खुश थी अपने हाथ से ये बहुत ही ट्रेडिशनल वाला रेसिपी बना के। तो कैसा लगा रेसिपी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह की नई और आसान वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my all videos, thanks a lot.
अब खत्म हो।